कि यह प्रस्णावली दोशनर दूब यह जह हैं एंसियाटी गनेट क्लास्टु एल्थ का है आज के हम वीडियों में बात करेंगे प्रस्णा क्या पहुंच के बारे हैं तो पांचमा स्वाद दिया गया है 10 inverse root under 1 plus x square minus 1 बटा x यह question दिया गया काता इसको सरलतम रूप में लिखने के लिए तो सबसे पहले हम क्या करेंगे मान लेते हैं माना की x is equal to 10 जीटा यानी x का मान जाए 10 जीटा x के बदला में मान लेंगे उसके बाद हो जाएगा इसी जीट जीटा का मान हो जाएगा 10 inverse x हो जाएगा अब यह मान को हमें क्या करना x का जो यह मान माने है उसको इसमें x को हटाएंगे उसके बदला में रख देना 10 inverse root under 1 plus x square minus 1 बटा x यह है परस्म इसमें हमें क्या करना x के बदला में 10 जीटा को अपलाई कर देना 10 inverse root under 1 plus 10 square theta यहाँ x का square है तो 10 theta रखेंगे x के बदला में इसका भी square हो जाएगा तो 10 square theta बाहर में minus 1 है अब बटा फिर इसके बदला हो जाएगा 10 theta अगला step में हम क्या करेंगे 10 inverse यहाँ जाएग सुत्र होता है 1 plus 10 square theta यह root under में है इसके बदला में सुत्र होता है 6 theta यह सुत्र जामें लगाना यहाँ पर यह सुत्र लागू होगा 6 theta बराबर सुत्र होता है root under 1 plus 10 square theta इसका मूल सुत्र होता है 6 square theta minus 10 square theta is equal to 1 यही सुत्र से यह बनेगा तो इसके बदला हमें रख देना है 6 theta minus 1 बटा फिरा जाएगा 10 theta फिर क्या करेंगे 10 inverse step के बदला में सुत्र होता है 1 बटा cos इसका सुत्र होता 1 बटा cos theta minus 1 निचामने कुछ के 1 और यह 10 theta का सुत्र होता है sin theta बटा cos theta इसमें हम दो सुत्र लगाए एक लगाए स्ट्र फिता बराबर 1 बटा cos theta दूसरा सुत्र लगाए है 10 theta स्ट्र इसकल तू स्वाइन theta बटें cos theta यह दोनों सुत्र लगाए यहाँ पर इसको हम भीटाते हैं अब अगला step में क्या करेंगे उपन में है भीन का घटाव बंदा 10 inverse लगुत्तम लेंगे तो cos theta और एक cos से भाग देंगे तो एक गुना 1 1 आएगा minus फिर एक से भाग देंगे तो cos cos गुना 1 क्या हो जाएगा cos theta बटा फिर है sin theta बटा cos theta अगला step में हो जाएगा 10 inverse उपर लाव इसे यह देगा 1 minus cos theta बटा cos theta into cos जाएगा उपर बटा sign आजाएगा नीचे cos से cos क्या हो जाएगा तो दख जाएगा फिर बच रहा है 10 inverse 1 minus cos theta बटा हो जाएगा sin theta उसके बाद है इसका एक सुत्र होता है 1 minus cos theta बटावर सुत्र होता है 2 sin theta by 2 into cos theta by 2 2 sin square by 2 into cos theta by 2 2 sin square by 2 into cos theta by 2 और उसके बाद एक उत्र होता sin theta बटावर 2 cos square theta by 2 into sin theta by 2 यह सुत्र लगेगा यहाँ पर 1 minus cos theta इसके बाद हम क्या करेंगे 2 sin square theta by 2 into cos theta by 2 रखेंगे और sin theta बटावर रखेंगे 2 into cos square theta by 2 into sin theta by 2 ऐसा हम इसलिए यह सुत्र यहाँ रखने की जुरुत पर गया क्योंकि यह 10 inverse है 10 inverse को जब तक हम 10 नहीं लाएंगे तो यह कटेगा नहीं इसको काटने के लिए हमें इसके बदला में ऐसा मान लाना होगा ताकि यह 10 को रुखमा जाएं जब यह 10 को रुखमा आएगा तभी यह कटेगा इसलिए यहाँ पर यह दोनों सुत्र हमें लगाना परेगा अब लगाते हैं इस सुत्र को लिखेंगे 10 inverse इसके बदला में लिखेंगे 2 sin square theta by 2 into cos theta by 2 बटा इसके बदला अब फिल लिखेंगे 2 cos square theta by 2 into sin theta by 2 यह सुत्र लागो होगा इसमें 2 से तो कटेगा उसके बाद यहाँ पर है cos theta by 2 और यहाँ square है इससे यह कटेगा बचेगा cos theta by 2 और यह spine से इसको काटेगा यहाँ बचेगा spine theta by 2 तो इसमें कटने के बाद बचेगा 10 inverse sine theta by 2 बटा cos cos theta by 2 cos theta by 2 sine बटे cos इसका सुत्र हो जाएगा 10 theta यह हो जाएगा 10 10 inverse sine बटे cos एक सुत्र होता है 10 theta by 2 sin theta by cos theta यही सुत्र लागू होगा यहाँ पर theta by 2 है यहाँ पर 2 लग जाएगा यही सुत्र होगा यहाँ पर लागू तो इसके बदला हों क्या लिखेंगे 10 theta by 2 10 से 10 inverse क्या होगा कटेगा तो बच जाएगा theta by 2 और theta का मान कितना माने है 10 inverse x यह हो जाएगा 10 inverse x यह था प्रस्ना बली 2 दस्वनब 2 का प्रस्न संख्या 5 इससे पहले वाले वीडियो का जहें लिंक description में दे दिया गया है वहाँ से भी आप देख सकते हैं बलागा यह यह